बीते 48 घंटे में रुक रुक कर बिहार के अधिकांश हिस्सों में बारिश हुई। इसका असर जहानाबाद में भी देखने को मिला। लगातार हो रही बारिश की वजह से दरधा और जमुनई उफान पर है। नदी की तेज धार ने नदी के तटीय इलाकों में बाढ़ से हालात बना दिए। जहानाबाद के निचले इलाके में कई घरों में बाढ़ का पानी घुस आया है। निचली रोड से गांधी मैदान जाने वाले पैदल पार पुल का हिस्सा पानी में डूब गया है। गांधी मैदान और कोर्ट एरिया के अधिकांश हिस्सों में नदी का पानी पहुँच गया है, जिसकी वजह से लोग घर में कैद रहने को मजबूर हो गए हैं। नदी पूरी उफान पर है। आप इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि नदी में किस हद तक पानी आया है। पानी की ऊंचाई का अंदाजा अब आप इन तस्वीरों को देखकर लगा सकते हैं। पटना गया नेशनल हाईवे पर पुल के नीचे एकदम पानी सटने को हो आया है। उधर रेलवे पुल के तरफ क्या नजारा है, इसको देखकर आप नदी में आई पानी का अंदाजा लगा सकते हैं। इस पानी की वजह से एनएच पर जो नया पुल दरधा नदी पर बन रहा है, उसका निर्माण कार्य भी प्रभावित हुआ है, जिसकी वजह से कार्य में देर होने की संभावना बन गई है। इधर आप इन तस्वीरों को देखिए, नदी ने अपने अतिक्रमण क्षेत्र को काफी नुकसान पहुंचाया। जिन इलाकों में नदियों के पेट में जाकर लोग घर बनाकर रह रहे थे, उन घरों को ध्वस्त कर डाला गया है। नदी का पानी पूरे उफान पर है और धार काफी तेज। वो तो गनीमत रही कि समय रहते निचले इलाके के लोग सुरक्षित ऊपर की ओर आ गए, नहीं तो बड़ा हादसा हो सकता था। कई लोग इस तेज धार में बह जाते। हालाँकि कई लोगों का यह कहना है कि उनका घर पूरी तरह से बर्बाद हो गया और उनका सारा सामान भी नदी में बह गया है। इन तस्वीरों को देखकर आप सहज अनुमान लगा सकते हैं कि नदी में आई इस पानी से जो नुकसान हो रहा है, उसके जिम्मेदार हम खुद हैं। हमने नदी के बड़े हिस्से को घेर कर उसका अतिक्रमण कर लिया है। नदी का जो बहाव क्षेत्र 10 साल पहले था, वो अब नहीं रहा। नदी का बड़ा हिस्सा लोगों की भूख की भेंट चढ़ चुका है। कहीं दुकान तो कहीं मकान बन चुका है, जिसकी वजह से ये बाढ़ सी स्थिति बन रही है। लेकिन पुराने लोग बताते हैं कि पहले तो नदी की यही धार रहती थी और पूरे इलाके में नदी का पानी फैला रहता था। घर नहीं थे, इस वजह से बाढ़ का पता भी नहीं चलता था। लेकिन अब आबादी बढ़ने के साथ शहर के कई लोगों ने नदी के क्षेत्र का अतिक्रमण कर लिया है।
नदी का बहाव क्षेत्र सीमित हो गया है, जिसकी वजह से नदी में हल्का पानी भी आता है तो बाढ़ से हालात बन जाते हैं और जो घर नदी के क्षेत्र में बनाए गए थे उनमें स्वाभाविक तौर पर पानी घुस आता है। हालांकि जिला प्रशासन ने पहले भी कई बार प्रयास किया था कि नदी के क्षेत्र में जो अतिक्रमण है उसे हटाया जाए, लेकिन ऐसा संभव नहीं हुआ। बड़ी संख्या में अभी भी नदी के निचले इलाके में लोग आकर घेराबंदी कर लेते हैं और फिर धीरे-धीरे वहां रहने भी लगते हैं। वैसे ही लोगों को आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं जो अब घर में पानी घुस जाने की वजह से सड़क पर शरण लिए हुए हैं। इस बीच नदी के इस खतरनाक इलाके में कोई जाकर पानी का शिकार न हो जाए, इसकी वजह से प्रशासन ने उन हिस्सों में बैरिकेडिंग कर दिया है जहां लोग आते जाते हैं और जलस्तर बढ़ने की वजह से वहां रास्ते पर पानी जमा हो गया है। हादसे से बचने के लिए ऐसा किया जाना जरूरी था। प्रशासन को एक बार फिर से अतिक्रमण हटाओ अभियान को गति देने की आवश्यकता है ताकि नदी का जो बहाव क्षेत्र है उसे अतिक्रमण मुक्त कराया जाए और बेवजह जान माल का जो नुकसान होता है लोगों की गलती की ही वजह से उस नुकसान से भी बचा जा सके। जहानाबाद न्यूज के लिए सहयोगी मुकेश के साथ वीरभद्र सिन्हा उर्फ गप्पू की रिपोर्ट।